हेलो नमस्का दोस्तों कैसे आं सभी और कैसी चल रही है आप लोगों की त्यारियां तो एक और ग्राम से वकार टेस्ट करेंगें दस मिनिट का समय आपके पास टो पचास क्योंस के आपको आंसर दे रहे हैं वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दीजे ताकि एक्जाम से पहल आपको टेलीग्राम चैनल से जिसका लिंक परहला सारने सर के नाम से सर्च कलेना सारी पीडियो आपको वहां पर मिल जाएगी तो चलिए करते हैं सरवात और स्कोर जरूर बताके जाना है पड़ा बड़ रिजन जरूर करते रहे हैं पहले लिस्ट मैंने बना दी है पुरान सप्रेल 2010 को कब मना गया 24 सप्रेल 2010 को एकले कि देश का पहला वेश्ट गेंस पर आधारी पावर पलांट कहां लगया गया वेश्ट गेंस पर आधारी पहला ब्यावर में ब्यावर है जमेर में सुतिवसर मील भी यहीं पर स्तापित हुई थी एकले कि अक्सद कोशल योजन कब और किस के द्वारा शुरू की गी थी वेरी वेरी इपोर्टनेट यह वी थी 6 मार्श 2021 को और के अंदर सरकार की योजना है याद रखेंगे एक आपका सही है एकले के ठारा सो निन्यान में उनी सो को अकाल था किस परकार का अनकाल, त्रीकाल, जलकाल त्रीकाल, अकाल था तो राई टांस रख का बी हो जाएगा अगले के पालन हार योजना का समंद की से इस बार योजना की क्यों सुनाएंगे पालन हार योजना है वो अनोसोचित जाती के बच्चों से समदी तैम राटलना अनोसोचित जाती के बच्चों से ना कि जन जाती तो राई डांसर आपका सी है अगले कि समगर आवाश योजना के तहट राजे के किस स्थान का चेन किया गया है समगर आवाश योजना के तहट किसका चेन हो है दूदू का यानि जो की जैपुर में है एक आपका सही है अगले कि राजे स राजे सरकार के मुख्य सचीव की नुक्ती मुख्य मंत्री की द्वरा की जाती और कारेकाल भी मुख्य मंत्री के साथ सम्मंदों पर डिपेंड करता है। एगला की सरपंच के चुनाओं में कौन भाग लेता है। राजे पर साथ सन के ग्यारा क्यों सनाई थे लास्ट टाइम थोड़ा से द्यान से पढ़ लेना। इगला की राजे में भूमी की उर्था को बढ़ाने के लिए कौन सी पसल उगाई जाती है। बूमी की उर्था को बढ़ाने के लिए मूं और उडद होती है। हलांकि आंसर तो ए भी इसका गलत नहीं है तो डी गर देंगे राइट आंसर। एगला की राजेस्तान में छेतरवर की दर्शी से सबसे बड़ा जीला कुन सा है। तो सबसे बड़ा है जसलमीर, सबसे छोटा है दोलपूर। आप ये बता दीजे कि जसलमे धोलपूर से कितना गुना जादा बड़ा है किस सनाया वाह है कॉमेंट करके जुरूर बताइए। अगला की माही कंचन है वो किस पसल की किसम है। माही कंचन ये मक्का की है राइट आंसरॉप का एक नमर। अगला की राजस्तान के किस जीले में सरवादीक वर्सा होती है। सबसे ज़्यादा वर्सा जहलाबाड में होती है और सबसे कम वर्सा होती है जसलमेर में। अगर मैं स्थान की बात करूँ तो सबसे कम वर्षावला स्थान है सम् और आप कॉमेंट करके बताओ सरवादिक वर्षावला स्थान कौन सा है अगला है राजस्तान में मीठे पानी की सबसे बड़ी जील कौन सी है जैसमंद जील उद्यपूर में जिसे डेबर जील भी कहते हैं गोमती नदी के किनारे पर जैसी निपनवाई थी और साथ टापू है सबसे बड़े और सबसे छोटी टापू का नाम कॉमेंट करके बता दू चली एगला है कि राजस्तान की प्राचीन प्राकृति जील पूसकर जील सबसे पवीतर जील जो माणी जाती है बी आपका सही है एगला है कि राश्ट्य ये सरसो अनुसंदान के अंदर कापर है शेवर बर्तपूर में है कब इसकी स्तापना की गई थी 20.6193 में đब का सही है एक लग कि रास्तान का लबग कितना प्रतिसत बूबाग मुरुस्तलिय चेतर के अंतरिकर आता है तो डो तीय रे बूबाग या लबग 61.11 प्रतिसत बूबाग आता है बी आपका सही है अगलाए कि राजस्तान की बोलियों का सबसे पहले बनात तक वरनन किस के दुवरा किया गया था पहली बार वर्गी करण किस ने किया था जोर्ज अबराहम गीरियसन के दुवरा किया गया था लिंग्वेश्टिक सर्वे उप इंडिया में गुनी 107 अगलाए कि अकबर के पानसी था नवरोतनों में और कवी में अबूल भजल थे तो राइट आंसराप का भी हो जाएगा एगलाए कि राजस्तान का परमुक लोक नर्ते बता दीजी राज्य नर्ते है गुमर नर्तियों का सिर्मूर नर्तियों की आत्मा राइट आंसराप का एक नमर एगलाए कि राजस्तान की सबसे प्राचीन ख्यात कुन सी है मुनोत नेंसी रिख्यात जो मुनोत नेंसी की द्वारा लिखे गई सबसे प्राचीन ख्यात और ख्यात का अपवाद भी है याद रखेंगे अगला है कि दुरुपत गायकी का प्रारम किसके सासनकाल में वाथा दुरुपत ग दोला मारू गीत कहां का परसिद देखो डोला मारू गीत है शिरुही का डोला मारू चितर अगर पूछे तो मारवाड का जोधपूर का परसिद है डोला मारू नर्त्य अगर पूछे तो जहलावाड का है तीनों याद रखे नर्त्य जहलावाड चितर जोधपूर और गीत श ईगला है कि किस संद के चमदकारों से प्रवावित उकर शीकंदर लोदी ने उने जागीर दी थी तो जसनाद जी जिन्नोंने जसनाती संपरदय चलाय था बान गंगा का मेला कहां पर बढ़ता है बान गंगा का मेला बढ़ता है जेपुर जीले में और बनी ठणी चित्रित गरंत किसकी रचना है बनी ठणी निहाल चंद की है भारत की मोनालिसा कहते हैं और किसंगड चीतर से लिशे सम्वंदीत है ये बनी ठणी का चीतर भारत की मोनालिसा आप अतो बनी ठणी को भारत की मोनालिसा कहा किस ने था अगले कि मेवाड की राजकुमारी कश्णा कुमारी जिसके विवाह के कारण जेपुर और जोधपुर की मद्य संगर्श वाता किसकी बेटी थी तो ये महरणा भीम सिंग की बेटी थी ठीक है और युद वाता गीगोली का युद एक आपका सही है अगले कि खातोली है ये खातोली किस जिल्ले में है खातोली अभी बुंदी में आता है खातोली का युद आपको यादोगा 1517 में इब्राहिम लोदी हारा था अगले कि खातो श्याम जी का मंदिर कहां पर बनावा है खातो श्याम जी का मंदिर खातो शीकर जीले में है एक आपका सही और रेवा सा सीकर में आता है जीन माता का मंदिर वो भी शीकर में काफी परसीद है अगला है कि ठारवी स्तावदी के मद्दे जाट मस्का किन रियास्तों पर सासन था दो रियास्त हैं दो जाट रियास्त हैं एक मुस्लिम रियास्त और 16 राजपुत रियास्त हैं टोटल 19 रियास्ते थी अगला की बसंद गड़का शीला लेख किस से सम्मंदित है तो चावडा साका से चावडा साका ने शासन किया था भीन माल पर अगला की किस सासक ने चंदेरे के युद को जिहाद का युद गोशित किया था और राजपूतों के शीरों की मिनार बनाई थी तो बाबर ने अलांकि खानवा के युद्ध को भी जिहाद गोशित किया था दोनों याद रखे अगला कि किस करमाक में एगोस व्यंजन आते हैं एगोस व्यंजन कौन से हैं सैस है यानि राइट आंस रडी है अगला कि सामने जो बड़ा महल दिखाई दे रहा है वह मेरा है कौन सा सर्वनाम है जो दिखाई दे रहा है वह मेरा है सामने यानि निश्चे वाचक है अगला कि उसने चाकू से फल काटे कौन सा चाकू से करण से करण कारक है यानि डी आपका सही आंस अगला कि किस सबद में अव्य भाव समास किसमें याव जीवन में यानि एक आपका सही है अगला कि नील कंट में कौन सा समास है कापी आसान है बवरी समास आता है यानि एक आपका सही अगला कि वन मानूस में कौन सा समास है वन मानूस है तत पुरूस समास है भी आपका सही अगला कि समास के टोटल कितने भेद होते हैं तो 6 भेद होते हैं यानि D आकास सही आंसर अगला कि किस वाक्य में सर्वनाम विशेशन है सर्वनाम विशेशन वैखंबा गिर गा जाएगा वैखंबा गिर जाएगा या राइट आंसर D है अगला कि किस वाक्य में सैक्रम किरिया नहीं है चलिए क्यूसन नहीं होना चाहिए था लेकिन चलिए सैक्रम किरिया किसमें नहीं है बच्चे फिलम देख रहे हैं रजदूत पीरा है मनीशा निकार करिदी है मोर नासता है इसमें नहीं है अलांकि क्यूसन तो नहीं होना चाह है अगला कि अधी उपसरग का परियोग किसमें नहीं वा है अधियादीस में है अधिपती अधिपती में है अधिग्रेण अधिग्रेण में है अधोमुक में नहीं है अधोमुक में अधी नहीं है तो डी आपका सही है अगला कि किस सबद में अनुपसरग नहीं लगा है रहेशन में है अनूगया में भी है अनंत में यानि D C आपका सही है यह किस में सम उपसरग नहीं लगा है समर्थ में है संतोस में है सैंस्कृत में सजन में नहीं है यानि D हो जाएगा आपका Right Answer तो आपने 59 मेंसे कितने सही के कोमेंट करके बताती जै सिया आलांगि 85 की उसलन ह हो एक उसे नहीं होना चाहिए था लेकिन क्या आपका श्कूर रहा है पीडियेप कहां से टेलीग्राम पर ये नाम सर्च कर लेना प्रहला सारण सर के नाम से और ये क्या दरखे एच एल एड़ी है ये एच ए एल डी नहीं है क्योंकि कुछ बच्चों ने भी चैनल बना रखे एच के आगे ए लगारक है जो नहीं है ये नाम देख लो वैसे नाम सर्च करने ना कुछ ये इस्टाग्राम का लिंक है ऐसा ही इस्टाग्राम पर आप सरच कर सकते हैं तो कर दीजिए लाइक सेर और रात को डेली 8 बज column उस से टेस्ट को जोइन करने के लिए تو मिलते हैं गले वीडियो में बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू